दोस्तों, पुलिस हमारी सुरक्षा के लिए हमेशा तैनात रहती है। भारतीय पुलिस हमारी कानून व्यवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। यह पुलिस ही है जिसकी वजह से हम सब चैन की नींद सो पाते हैं। कोई भी त्योहार हो, दिन हो या रात, पुलिस हमारी सुरक्षा के लिए हमेशा तैनात रहती है। आमतौर पर हम पुलिस की पहचान उनकी वर्दी से करते हैं, परंतु क्या आपने कभी सोचा है कि पुलिस की वर्दी का रंग khakii ही क्यों होता है? कैसे पुलिस वर्दी या यूनिफॉर्म की शुरुआत हुई थी? हर देश में अपनी ही एक कानून व्यवस्था बनाने के लिए पुलिस का गठन किया जाता है। आमतौर पर हम पुलिस की पहचान उनकी वर्दी या यूनिफॉर्म से ही तो करते हैं। पुलिस की khakii वर्दी उनकी बड़ी पहचान मानी जाती है। बस फर्क इतना होता है कि कहीं पर इसका रंग थोड़ा हल्का होता है तो कहीं पर थोड़ा गहरा। दूर से ही देखकर लोग पहचान जाते हैं कि पुलिस आ रही है। परंतु क्या आपने कभी सोचा है कि पुलिस की वर्दी का रंग khakii ही क्यों होता है? इसको कोई और रंग या कलर क्यों नहीं दिया गया? आइए यह जानते हैं कि पुलिस की वर्दी का रंग khakii ही क्यों होता है। जब भारत में ब्रिटिश राज था तब उनकी पुलिस सफेद रंग की वर्दी पहनती थी, परंतु लंबी ड्यूटी के दौरान यह जल्दी गंदी हो जाती थी, जिसके कारण से पुलिसकर्मी भी परेशान हो जाते थे। कई बार तो उन्होंने गंदगी को छुपाने के लिए अपनी वर्दी को अलग अलग रंगों में रंगना शुरू कर दिया था। इस प्रकार से उनकी वर्दी विभिन्न रंगों में दिखने लगी थी। इससे परेशान होकर अफसरों ने मिट्टी के रंग की डाई तैयार करवाई ताकि पुलिस की वर्दी पर धूल, मिट्टी, दाग आदि कम दिखाई दे। khakii रंग हल्का पीला और भूरे रंग का मिश्रण है, इसलिए उन्होंने चाय के पत्ती का पानी या फिर कॉटन फैब्रिक कलर को डाई की तरह इस्तेमाल किया, जिसके कारण उनकी वर्दी khakii रंग की हो गई थी। खाक का हिंदी में अर्थ होता है गद्दी मिट्टी का रंग। इस खाक रंग की डाई लगाने के बाद पुलिस की वर्दी पर धूल, मिट्टी, दाग आदि कम दिखते हैं। सन अठारह में सर हैरी लम्सडेन ने अधिकारी तौर पर khakii रंग की वर्दी को अपनाया और उसी समय से भारतीय पुलिस में khakii रंग की वर्दी चली आ रही है। सर हैरी लम्सडेन ने khakii वर्दी को कैसे अपनाया, इसके पीछे भी एक कारण है और वो है sir Henry Lawrence North West Frontier के गवर्नर के एजेंट थे और लाहौर के रहने वाले थे, जिन्होंने कॉर्प्स ऑफ गाइड्स फोर्स दिसंबर 1846 में खड़ी की थी। Corps of guards force British भारतीय सेना की एक रेजिमेंट थी जो कि उत्तर पश्चिम सीमा पर सेवा करने के लिए बनाई गई थी। तब उस समय सर हैरी लम्सडेन को कमांडेंट और विलियम हडसन को सेकंड ऑफ कमांड बनाया गया और कॉर्प्स ऑफ गाइड्स फोर्स को बढ़ाने की जिम्मेदारी दी गई थी। शुरुआत में इस फोर्स के जवान अपनी लोकल ड्रेस में ड्यूटी करते थे, लेकिन अठारह में सर हैरी लम्सडेन की कोशिश से सबने khakii रंग की वर्दी या यूनिफॉर्म को अपनाया। उसके बाद आर्मी के रेजिमेंट और पुलिस ने khakii वर्दी को अपना लिया, जो अभी तक भारत में चली आ रही है। Bureau of police research and development manual के अनुसार लंदन मेट्रोपॉलिटन की पहली आधुनिक पुलिस ने अठारह में डार्क ब्लू रंग का एक अपना यूनिफॉर्म बनाया।
जो कि पैरामिलिट्री स्टाइल यूनिफॉर्म था। यह ब्लू रंग इसलिए चुना गया था क्योंकि उस समय ब्रिटिश की आर्मी लाल और सफ़ेद रंग का यूनिफॉर्म पहनती थी, इसलिए इस आर्मी से अलग दिखने के लिए ब्लू रंग चुना गया था। क्या आप जानते हैं कि पहली आधिकारिक police फोर्स कहाँ स्थापित हुई थी? यह पहले अमेरिका में सन 1845 में न्यूयॉर्क में स्थापित हुई थी, तब वहां के वॉलंटियर पुलिसिंग थे। अठारह में लंदन पुलिस को ध्यान में रखते हुए न्यूयॉर्क पुलिस ने भी अपना यूनिफॉर्म बनाया जिसका रंग डार्क ब्लू रखा और इसको देखकर अमेरिका और अन्य राज्यों ने भी पुलिस की यूनिफॉर्म अपनाना शुरू कर दिया था। दोस्तों, उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको रोचक लगी होगी। कृपया हमारे चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी ऐसी जानकारियां आप तक पहुंचती रहें।